हेलो दोस्तों, welcome back to the channel. आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं all new Mahindra XUV 3XO के MX3 versus MX3 Pro variant के बारे में। इस वीडियो के अंदर हम लोग करेंगे comparison of MX3 versus MX3 Pro और आप लोगों को बताएंगे कि दोनों ही वेरिएंट्स में से किस VARIANT को लेने में समझदारी है। हर एक चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो के अंदर इन वेरिएंट्स के बारे में। सो दोस्तों, अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए तो जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे जो कंटेंट है वो हम आप लोगों के साथ शेयर करते रहते हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इनके वेरिएंट्स के बारे में कि आपको ये जो दोनों ही वेरिएंट्स है वो आपको किस किस इंजन और ट्रांसमिशन ऑप्शन के साथ मिल जाते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं MX3 variant के बारे में। अब जो MX3 variant है ना, वो आपको मिलेगा पेट्रोल और डीजल दोनों के साथ में, साथ में आपको ट्रांसमिशन ऑप्शन भी मिल जाएगा इसका मैनुअल ऑटोमेटिक दोनों में ही। अब आपको यहाँ पर जो पेट्रोल मिल रहा है ना, वो टर्बो के साथ MPFI वाला मिल रहा है और साथ ही जो डीजल मिल रहा है वो तो यहाँ पर दिया ही जा रहा है। दोनों के साथ में आपको मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों अवेलेबल दिया जा रहा है। अब बात करें अगर MX3 Pro की, तो यहाँ पर आपको पेट्रोल सेम इंजन मिल रहा है मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों के साथ में, बट यहाँ पर डीजल के साथ में आपको सिर्फ मैनुअल मिलेगा, AMT का ऑप्शन यहाँ पर आपको नहीं मिलेगा। तो ये आपको यहाँ पर डिफरेंस मिल जाता है दोनों ही वेरिएंट्स के अंदर। अब बात आती है इनकी प्राइसिंग के बारे में। तो यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ चार्ट शेयर कर रहा हूँ इनके प्राइसिंग के बारे में। यहाँ पर आप इनकी प्राइसिंग देख सकते हैं, जो भी आपको VARIANT लेना है, और साथ ही यहाँ पर डिफरेंस भी आपको साफ-साफ नजर आ रहा है प्राइसिंग के अंदर। अब बात आती है इनके कलर ऑप्शंस की। सो यहाँ पर आपको कलर ऑप्शन के अंदर भी कोई भी डिफरेंस नहीं मिलेगा दोनों ही ट्रिम्स के अंदर, क्योंकि दोनों ही ट्रिम्स के अंदर आपको 7 कलर ऑप्शंस ऑफर किए जाते हैं। जो इससे और ऊपर वाले वेरिएंट्स हैं वहां पर आपको एक कलर और ऐड हो जाता है जो है, अ, सिट्रिन येलो कलर, बट यहाँ पर आपको 7 कलर ऑप्शन दोनों ही ट्रिम के अंदर ऑफर किए जा रहे हैं। अब बात आती है इनके फीचर्स के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं MX3 variant की। MX3 variant के अंदर आपको MX2 variant के सारे फीचर्स मिल जाते हैं, यानी कि MX2 variant के अंदर जितने भी फीचर्स आते हैं MX1 और MX2 को ऐड करते हुए वो सारे फीचर आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। उसके बाद में जो और फीचर ऐड ऑन हो रहे हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको मिल जाएगी सिंगल पेन सनरूफ, 10.25 इंचेस का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा जो कि HD के अंदर होगा, wireless Android Auto, wired Apple CarPlay मिलेगा, क्रूज कंट्रोल मिल जाएगा, Wireless चार्जर और व्हील कवर। तो ये फीचर्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। अब यहाँ पर अगर हम लोग बात करें MX3 Pro की, तो यहाँ पर और फीचर्स कुछ ऐड ऑन आपको मिल जाते हैं जो दोनों ही VARIANT को डिफरेंशिएट करते हैं, यानी कि MX3 और MX3 Pro को। तो अगर आप लोग Pro वाला लेते हैं तो यहाँ पर कौन-कौन से फीचर्स ऐड होते हैं उसके बारे में बात करते हैं। यहाँ से आपको बाई एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाएंगे, यानी कि जो टॉप मॉडल वाला आपको पूरा लुक है ना, बाई बीम के अंदर एलईडी वाले प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स वो आपको यहाँ पर मिलेंगे।
एलईडी डीआरएल्स भी आपको यहीं से मिलते हैं टर्न इंडिकेटर के साथ में। इससे नीचे वाले वेरिएंट्स के अंदर आपको एलईडी सिग्नेचर लैंप मिलते हैं, बट यहाँ पर आपको एलईडी डीआरएल्स मिल जाते हैं टर्न इंडिकेटर के साथ में। उसके बाद में आपको इन्फिनिटी एलईडी टेल लैम्प मिलेगा, यानी कि पीछे जो कनेक्टेड सेटअप है वो आपको यहीं से एड ऑन होता है। उसके बाद आपको यहाँ पर स्टाइल्ड जो वेक्टर व्हील्स है, यानी कि स्टाइल्ड स्टील व्हील्स, वो आपको यहाँ पर एड ऑन हो जाते हैं। तो ओवरऑल अगर आपने यहाँ पर देखा ना, तो यहाँ पर आपको जो पूरा लुक है ना फ्रंट का, वो आपको काफ़ी ज़्यादा चेंज मिलेगा। रियर का यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा चेंज मिल जाएगा। तो ओवरऑल इस VARIANT के अंदर ना आपको एक्सटीरियर के अंदर काफ़ी ज़्यादा चेंज किया गया है। सब बात आती है इन दोनों में से आपको कौन सा VARIANT लेना चाहिए। तो यहाँ पर अगर आप लोग डिफरेंस देखेंगे, मैनुअल VARIANT को अगर हम कंपेयर करें तो पेट्रोल के अंदर आपको पचास हज़ार रुपये का डिफरेंस मिलेगा एम एक्स थ्री और एम एक्स थ्री प्रो में, नाइन फोर्टी नाइन और नाइन पॉइंट नाइन नाइन प्राइस है। डीजल को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको पचास हज़ार रुपये का डिफरेंस मिल रहा है, टेन पॉइंट एटी नाइन और इलेवन पॉइंट थर्टी नाइन। तो पचास हज़ार रुपये के अंदर जो फीचर्स यहाँ पर ऐड ऑन हो जाते हैं ना, तो वो आपको यहाँ पर मेरे हिसाब से थोड़े से कम मिलते हैं ए, अगर हम प्राइसिंग को देखें। बट अगर आप इन फीचर्स को देखते हैं ना, तो ये लुक्स को और आपके कार के एक्सटीरियर को काफ़ी ज़्यादा एनहांस कर देते हैं। और इन फीचर्स की वजह से ना कार कहीं ना कहीं एक आपको अप मार्केट और प्रीमियम फील ज़रूर दे रही है। और ये कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो कि आप मार्केट के अंदर अगर अपग्रेड भी कराते हैं तो कहीं ना कहीं आपके तीस चालीस हज़ार रुपये लग ही जाएंगे। तो ओवरऑल अगर बात करें ना कि M X three Pro variant जो है ना, वो कहीं ना कहीं value for money variant बन जाता है, आपकी कार के लुक्स को काफ़ी ज़्यादा एनहांस कर देता है। तो आप पचास हज़ार रुपये अगर एक्स्ट्रा डालते हैं तो कहीं ना कहीं आपकी कार के लुक्स काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम हो जाएगी और आपको एक टॉप मॉडल वाली जो फील है ना वो ज़रूर आने वाली है फ्रंट से और रियर से। सो अगर आप लोग एम एक्स थ्री लेने के लिए सोच रहे हैं ना, तो पचास हज़ार रुपये डाल के आप कहीं ना कहीं इस वाले VARIANT को चूज़ कर सकते हैं। हालांकि थोड़ी सी मुझे ओवर प्राइस लगी ये प्राइस, बट कहीं ना कहीं आपको ये जस्टिफाई भी करेगी इन टर्म्स ऑफ प्रीमियमनेस और जो लुक्स के बारे में। सो, दोस्तों ये था मेरी तरफ से एक update regarding the all new Mahindra XUV 3XO। मैंने आप लोगों को यहाँ पर बता दिया कि आपको क्या-क्या डिफरेंस मिल जाता है दोनों ही VARIANT के अंदर। सो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। सो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।